Hello and welcome to let's crack it. मेरा नाम है अभिषेक और हम Uttarakhand की सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। उसमें थोड़ा सा नया इनिशिएटिव ले रहे हैं जिसके जिसके तहत हम क्या करेंगे कि जो भी Uttarakhand में कोई नई स्कीम्स, प्लान्स या कोई भी इनिशिएटिव Uttarakhand Government लेती है तो उसको भी हम कवर करते चलेंगे साथ ही साथ, जिस तरीके से हम ऑलरेडी Uttarakhand के डिस्ट्रिक्ट वाइज हम कवर कर रहे हैं। तो उसी में पहले कुछ दिनों पहले अभी एडवर्टीज़मेंट था न्यूज़पेपर में, हालांकि ये हिंदी न्यूज़पेपर था, तो उसमें एडवर्टीज़मेंट था कि एक Uttarakhand Government Swami Vivekananda के लिए को कमेमोरेट करने के लिए एक पर्यटन सर्किट यानी कि टूरिस्ट रूट बना रही है, जिसमें उन्होंने अपने जीवन काल में Swami Vivekananda ने Uttarakhand में कहाँ कहाँ उन्होंने स्टे किया, यहाँ की यात्राएं की, तो उसके बारे में उन्होंने एक टूरिस्ट चार्ट बन गया है। तो इससे क्या होगा कि एक तो लोकेशंस आपको इंपॉर्टेंट हो जाती हैं कि जिससे कि कुछ भी कभी भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि इनमें से कौन सी लोकेशन एक ऐसी है जिसमें Swami Vivekananda आए थे या नहीं आए थे, तो ये आपको पता होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं, पहले मैं आपको एक बार ये रूट दिखा देता हूँ। ये आप रूट देख सकते हैं जो इसमें रूट दिखा रहा है कि कौन-कौन सी लोकेशंस हैं जहाँ पे Swami Vivekananda ने विजिट किया था, जैसे कि काठगोदाम, नैनीताल, काकड़ी घाट, अल्मोड़ा, कसार देवी, देवलधार, मायावती आश्रम है लोहा घाट का, गुना घाट, मोरनोला, पहाड़ पानी और धारी। अब ये इंग्लिश हिंदी तो कुछ नहीं है क्योंकि जगहों के नाम हैं, आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि कहाँ पे क्या था और इनकी क्या-क्या सिग्निफिकेंस है इन सभी रीजन्स की, जहाँ जहाँ पे गए थे, तो वो यहाँ पे मेंशन्ड है, तो उसको भी हम देख लेते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जिससे कि आपको साफ-साफ दिख जाए। तो देख सकते हैं आप कि Swami Vivekananda ने Uttarakhand की पांच बार यात्राएं की, तो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन बन जाता है एक नंबर में कि कौन सा Swami Vivekananda ने Uttarakhand की कितनी बार यात्राएं की, तो पांच बार यात्राएं की। फिर उसके बाद अलग-अलग जगहों पे इन्होंने लिख रखा है, जैसे नैनीताल में क्या रहा, काकड़ी घाट का कैसा था, करबला में उन्होंने क्या किया, तो वो सब चीज़ें उन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखी हैं। तो देख लेते हैं, जैसे नैनीताल में वो 19 से 25 मई 1898 में उन्होंने नैनीताल में रहे। फिर काकड़ी घाट पे उन्होंने एटॉमिक्स और न्यूक्लियर की नॉलेज ली। करबला 1890 में जब वो अल्मोड़ा आए थे तो यहीं पे करबला के पास बहुत मुश्किल रास्ते थे और गर्मी से और प्यास से भी वहाँ पे अनकॉन्शियस हो गए, मूर्छित हो गए, यानी बेहोश हो गए थे। तब पास में कब्रिस्तान था तो उसके चौकीदार ने उनको पहाड़ी ककड़ी खिलाकर उन्हें होश में लेके आए थे। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि एक तो वो कहाँ पे बेहोश हुए थे, करबला में, किसने उनको अनकॉन्शियसनेस से कॉन्शियसनेस में लेके आए, कब्रिस्तान का एक चौकीदार था, क्या खिलाया था, पहाड़ी ककड़ी खिलाई थी। तो ये सब चीज़ें क्वेश्चंस के थ्रू पूछी जा सकती है यूके ट्रिपल एस सी में और चाहे यूके पी एस सी में भी। फिर अल्मोड़ा में जब वो शिकागो का जो यूएस में जब वो गए थे वर्ल्ड रिलीजन कॉन्फ्रेंस को 1893 में अटेंड करने के लिए, उसके बाद जब वो वापस अल्मोड़ा आए तो उन्होंने उस चौकीदार व्यक्ति को पहचाना और उनसे कहा कि भाई यदि ये भाई नहीं होते तो आज ये विवेकानंद भी ना होता, यानी कि उनको एक रेवरेंस, एक आप कह सकते हो एक रिस्पेक्ट दिया उस पर्सन को।
फिर धारी गाँव, देखिए ट्वेंटी नाइन से लेके तीन जनवरी तक उनका लगातार यहाँ पे टूर रहा। इसमें वो धारी गाँव पहुँचे ट्वेंटी नाइन दिसंबर नाइनटीन हंड्रेड को, फिर पहाड़ पानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, मोरनोला एक जनवरी को, घुनाघाट दो जनवरी को, मायावती तीन जनवरी को। तो ये सब चीज़ें हैं वहाँ पे पहुँचे। कसार देवी में यहाँ पे उन्होंने ध्यान साधना यानी कि मेडिटेशन किया कसार देवी में। फिर देवलधार में भी उन्होंने लेखन यानी कुछ लिटरेचर लिखा, पत्राचार, कुछ जर्नलिज्म का काम किया और वहाँ पे घुड़सवारी भी करते थे, यानी उन्होंने हॉर्स राइडिंग भी की। और देहरादून में जो राजपुर है वहाँ पे भी वे गए, तो वहाँ पे एक शिव बावड़ी मंदिर है, तो उन्होंने भी उन्होंने वहाँ पे भी मेडिटेशन किया। और चंद्रेश्वर मंदिर है ऋषिकेश का, वहाँ पे भी एक छोटी सी गुफा थी, उसमें भी उन्होंने मेडिटेशन किया। So this is all about Swami Vivekananda route. तो ये इसमें से कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे, तो इसलिए थोड़ा सा मैंने इसको uh, सोचा, सही सोचा कि आपको मैं इसको कवर करवा देता हूँ। सो, आप uh, ऐसी वीडियोस देखते रहिए, लाइक करते रहिए और टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सारी वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें और आपसे कोई भी वीडियो Uttarakhand की ना छूटे। So thank you and bye bye.